हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और दोस्तों आज हम लेके आए हैं आधुनिक भारत की अगली वीडियो। तो लास्ट वीडियो में जो हमारी बात चल रही थी, हमने बात करी थी अन्य राजनीतिक दल। तो अन्य राजनीतिक दलों में अगर देखा जाए, हमने देखा था इंडियन लिबरल एसोसिएशन, तो 1918 में अगर बात आती है तो 1918 में किसने, एस एन बनर्जी द्वारा। फिर हमने बात करी थी अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की, हिंदू महासभा की और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जिसको हमने बोला था सीपीआई। अगर भारत में कांग्रेस के बाद सबसे पुरानी कोई पार्टी है तो वो सीपीआई है, जो 1924 में बनी थी। और इसकी स्थापना किसने करी थी, एम एन राय और सत्यभामा। तो एम एन राय का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि संविधान सभा की भी मांग किसने करी थी, एम एन राय ने। फिर हमने बात करी थी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी कि एच आर ए की, जिसकी स्थापना किसने करी थी, सचिन सान्याल और रामप्रसाद बिस्मिल और योगेश चैटर्जी। फिर अगर बात आती है, देखा जाए तो एच एस आर ए की ही एक और हमें देखने को मिली थी एच एस आर ए। तो जो एच एस आर ए थे वो कब बनी थी, 1928 में, और इसे किसने बनाया था, chandrashekhar आजाद ने। तो यहाँ पर अब उसी में हमारी जो बात चलेगी, अब आगे बात चलेगी, अब जो हमारी पार्टी बनी है एच एस आर ए, तो एच एस आर ए, यहाँ पर एच एस आर ए का सबसे पहला टास्क जो होगा sanders ki hatya करना। अब sanders ki hatya की बात आती है तो sanders ki hatya कब हुई है, 17 दिसंबर 1928। अब sanders ki hatya की ही बात क्यों यहाँ पर अगर बात आती है कि पहला टास्क जो इन्हें मिला एच एस आर ए को, वो sanders ki hatya करना ही क्यों था, क्यों? क्योंकि जो एच एस आर ए का यहाँ पे जैसे है भी, तो एच एस आर ए का पहला कार्य lala lajpat rai ki hatya के आरोपी लाहौर के सहायक पुलिस, पुलिस अधीक्षक sanders ki hatya करना था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भारत में कमीशन आया था, simon commission. तो simon commission पूरे भारत में अगर देखा जाए इसका विरोध चल रहा था और ये सबसे पहले मुंबई पहुंचा था। तो पूरे भारत में सभी जगह विरोध चल रहा था, तो यहाँ लाहौर में भी विरोध चल रहा था। और लाहौर में विरोध कौन कर रहा था, लाला लाजपत राय। तो इस समय यहाँ पर जो पुलिस अधीक्षक थे वो sanders थे और उन्होंने यहाँ पर लाठीचार्ज करवाया और लाठीचार्ज करवाया तो उस घटना में लाला लाजपत राय की हो गई मृत्यु। और ये पंजाब के काफ़ी बड़े नेता थे, क्योंकि जब हमने देखा था एक अधिवेशन हुआ था 1907 का सूरत अधिवेशन, जहाँ पर फूट पड़ गई थी, तो ये हमारे उग्रवादी प्रकार के नेता थे, तो इन्हें पंजाब निकाला की सजा मिली थी और ये कहाँ चले गए थे, कश्मीर। अब sanders ने मतलब जो भी लाठी चार्ज करवाया तो उस इनकी हो गई मृत्यु। तो इसी का बदला लेने के लिए जो chandrashekhar आज़ाद थे, जो chandrashekhar आज़ाद थे, तो यहाँ पर bhagat singh, chandrashekhar आज़ाद और राजगुरु ने मिलकर 17 दिसंबर 1930 को sanders ki hatya कर दी। तो इसी वजह से sanders की जो मृत्यु हुई, तो sanders की मृत्यु लाला लाजपत राय की मृत्यु का क्या थी, बदला थी। अब आगे चलते हैं।
अगला है नेक्स्ट हमारा Central Legislative Assembly bomb kand. तो लेजिस्लेटिव की बात यहाँ पर अगर बात आती है तो यह है हमारी विधानमंडल, केंद्रीय विधान मंडल की बात आती है। तो केंद्रीय विधानमंडल में अगर देखा जाए तो केंद्रीय विधानमंडल में जो बम फेंका गया वो कब फेंका गया? 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस, यानी 8 अप्रैल 1929 को। और ये जो बम फेंका था वो बम फेंका किसने? तो ये भी एच एस आर ए के ही सदस्य हैं। एच एस आर ए के सदस्य bhagat singh और दूसरे कौन है? batukeshwar दत्त। इन्होंने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानमंडल में बम फेंका। अब बम में इन्हें किसी को मारना नहीं था, इन्हें कोई दुर्घटना नहीं करनी थी, इनको केवल क्या था कि इन्होंने खाली जगहों पे, खाली सीटों पर बम फेंका था। क्यों? क्योंकि इनका जो उद्देश्य था वो केवल सरकार को डराना था। अगर ये चाहते तो भीड़ में कहीं पर भी बम फेंक सकते थे, लेकिन इन्होंने भीड़ में ना फेंक कर कहाँ पर, जहाँ खाली सीटें पड़ी थी वहां पर बम फेंका। तो इसी वजह से इनका उद्देश्य केवल सरकार को डराना था। बमों के साथ इन्होंने पर्चों को भी फेंका। अब पर्चों पे क्या था? एक संदेश था, और संदेश क्या था? बहरे कानों तक, बहरे कान यानी अंग्रेज हुकूमत की बात चल रही है, बहरे कानों तक अपनी आवाज पहुंचाने के लिए बम का प्रयोग किया गया है। तो यह बहरे कानों अंग्रेज शासन की बात चल रही है कि उनको अपनी आवाज सुनाने के लिए हमने किसका प्रयोग करा है? बम का। तो यहाँ ये भागे नहीं, और भागे नहीं तो इसी वजह से ये क्या हो गए थे, यहाँ पर गिरफ्तार हो गए थे। अब जब गिरफ्तार हो जाएंगे तो इन पे चलेगा केस, तो वो ही केस हमें देखने को मिलेगा लाहौर षड्यंत्र केस या bhagat singh trial के नाम से। तो ये जो हमारा केस देखने को मिलेगा लाहौर षड्यंत्र केस या bhagat singh trial केस 1929 1929। इस केस में bhagat singh और batukeshwar दत्त जिन्होंने भी बम फेंका और इनके साथ में एच एस आर ए के जितने सभी सदस्य थे उन सभी पर क्या चलाया गया? मुकदमा। और जेल में जितने भी क्रांतिकारी बंद थे तो उन सब ने कह दिया कि हमें राजनीतिक कैदी का दर्जा दो, और राजनीतिक कैदी का दर्जा नहीं दोगे तो क्या करेंगे? भूख हड़ताल। तो सभी क्रांतिकारियों ने राजनीतिक कैदी का दर्जा प्राप्त करने के लिए भूख हड़ताल शुरू कर दी। और भूख हड़ताल पर जब बैठे हुए थे तो सभी लोग, यहाँ पर एक व्यक्ति थे जतिन दास, जतिन दास को इन्हें जतिन दा भी कहते थे। जतिन दास बंगाली व्यक्ति थे तो इन्हें जतिन दास को जतिन दा भी कहा जाता था। चौसठ दिन बाद अनशन के बाद इनकी क्या हो गई? मृत्यु। और बाद में जो हमारे bhagat singh, सुखदेव और राजगुरु थे तो इन सब पर मुकदमा चलाकर इन्हें 23 मार्च 1931 को फांसी की सजा सुना दी गई। तो यहाँ पर जतिन दास की मृत्यु हुई और बाकी जितने भी थे तो यहाँ पर उन सबको फांसी की सजा हो गई। नेक्स्ट फिर इसी में एच एस आर ए के एक सदस्य थे chandrashekhar आजाद। अब chandrashekhar आजाद जो हमने पहले देखा था kakori kand में ये फरार हो गए थे, और kakori kand में जो ट्रेन थी वो कौन सी थी? 8 डाउन ट्रेन।
और ये कैसी ट्रेन थी? मालगाड़ी। तो मालगाड़ी यहाँ पर अगर बात आती है तो एट डाउन ट्रेन थी मालगाड़ी, जो काकोरी जा रही थी, कौन सी लाइन पे? लखनऊ सहारनपुर लाइन पे। तो इस ट्रेन को लूटा गया था और इसमें ये भी शामिल थे। तो chandrashekhar आज़ाद यहाँ से फरार थे। अब काकोरी कांड से फरार चल रहे थे, फिर लाहौर कांड में भी क्या होगा, बचे निकले। अब लेकिन यहाँ पर 27 फरवरी 1931 को इलाहाबाद में एक पार्क है, अल्फ्रेड पार्क। अल्फ्रेड पार्क में इनकी पुलिस से मुठभेड़ हो गई, मतलब इन्हें पुलिस ने वहां पर चारों तरफ से घेर लिया। अब जब पुलिस की इनके साथ मुठभेड़ हुई तो ये उस मुठभेड़ में मारे गए। और इस तरह से जो एच एस आर ए था, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, इसकी सभी गतिविधियां क्या हो गई, समाप्त हो गई, क्योंकि जितने भी इसके कार्यकर्ता थे वो कहीं ना कहीं पुलिस के द्वारा पकड़े गए या फिर मारे गए। नेक्स्ट फिर इसी में फिर बात आती है चटगांव शस्त्रागार कांड 18 अप्रैल 1930। तो चटगांव अगर बात करी जाए तो चटगांव आज की डेट में तो ये कहाँ पहुंच गया है? बांग्लादेश में। आज की डेट में अगर हम बात करें तो ये बांग्लादेश में है, लेकिन अगर बात करें उस समय देखा जाए तो ये कहाँ था? बंगाल में। और बंगाल के जो सूर्य सेन थे ये गांधी जी के असहयोग आंदोलन में इन्होंने काफ़ी सक्रिय भूमिका निभाई थी। तो बंगाल के सूर्य सेन ने एक पार्टी बनाई या एक आर्मी बनाई, इंडियन रिपब्लिकन आर्मी। तो इन्होंने बनाई इंडियन रिपब्लिकन आर्मी। और जो चटगांव था, तो चटगांव जो बंगाल का बंदरगाह क्षेत्र था, तो क्योंकि अब तो ये बांग्लादेश में शिफ्ट हो गया है, तो यहाँ क्या था, बंदरगाह था चटगांव का। तो यहाँ बंदरगाह था, तो यहीं पर जो सूर्य सेन थे वो एक राष्ट्रीय विद्यालय के शिक्षक थे, टीचर थे। अब टीचर थे तो लोग उन्हें प्यार से क्या कहते थे, मास्टरदा कहते थे। तो यहाँ पर टीचर थे तो इसीलिए उन्हें प्यार से मास्टरदा कहते थे। सूर्य सेन ने रिपब्लिकन आर्मी के सदस्यों के साथ मिलकर चटगांव शस्त्रागार पर हमला किया। inquilab जिंदाबाद और वंदे मातरम के नारों के बीच में क्या हो गया, वहाँ तिरंगा फहराया। तो यहाँ पर ये शस्त्रागार था अंग्रेजों का, यहाँ पर इन्होंने तिरंगा फहराया और भारत के लिए नारे लगाए, inquilab जिंदाबाद और वंदे मातरम वगैरह। और इसी के चलते 16 फरवरी 1933 को उन्हें क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। और जब सूर्य सेन को गिरफ्तार कर लिया गया तो उन्हें फिर फांसी दे दी गई 12 जनवरी 1934 को। तो फिर यहाँ पर सूर्य सेन की भी कहानी समाप्त हो गई। तो सूर्य सेन ने भी काफी लड़ाई लड़ी बंगाल वाले क्षेत्र से। नेक्स्ट फिर बात आती है हमारी क्रांतिकारी आंदोलन में बंगाल की महिलाओं की भागीदारी। अब बंगाल की महिलाएं अगर देखा जाए तो कई महिलाओं का नाम आता है। तो सबसे पहली महिला है प्रीति लता बाडेकर। प्रीति लता बाडेकर का नाम जो देखने को मिलता है वो चटगांव में ही रेलवे इंस्टीट्यूट था, तो वहाँ छापा मारने गई थी, तो उन, उस समय क्या हो गई, मृत्यु हो गई पुलिस से मुठभेड़ में। कल्पना दत्त, कल्पना दत्त सूर्यसेन के साथ पकड़ी गई थी। अब महिला थी तो इसीलिए इन्हें फांसी की सजा तो नहीं दी गई, लेकिन अगर बात आती है तो यहाँ पर फांसी तो इन्हें मिली नहीं, तो इन्हें क्या मिला, इन्हें मिला आजीवन कारावास। फिर बात आती है सुनीति चौधरी और शांति घोष, तो इन्होंने जिला अधिकारी की क्या कर दी थी, हत्या कर दी थी। नेक्स्ट है बीना दास। बीना दास दीक्षांत समारोह में उपाधि ग्रहण करते समय गवर्नर की हत्या। दीक्षांत समारोह मतलब ये डिग्री लेने गई थी अपनी, और वहां पर इन्होंने किसकी हत्या कर दी? गवर्नर की। सबसे इंपॉर्टेंट नाम ये वाला है हमारा, भीकाजी रुस्तम कामा। इन्हें भारतीय क्रांति की मां कहा जाता है। भीकाजी रुस्तम कामा को मां भी कहा जाता है। और अगर बात आती है, इन्होंने तिरंगा भारत के बाहर फैलाया था, कहाँ पर? जर्मनी में। और कब? 1907 में जर्मनी में समाजवादी कांग्रेस के सम्मेलन में भारतीय झंडा फहराया था इन्होंने। तो भीकाजी रुस्तम कामा ये इंपॉर्टेंट है। भीकाजी रुस्तम कामा को क्या बोला जाता है? भारतीय क्रांति की माँ। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है कि किस लेडी को भारतीय क्रांति की माँ कहा जाता है, तो भीकाजी रुस्तम कामा को कहा जाता है। फिर बात करते हैं हम नेक्स्ट, simon commission. तो simon commission अगर देखा जाए तो simon commission ये आया कब था? ये हमें देखने को मिलता है 1927 से 28 के बीच में। तो अब जो simon commission आया तो simon commission आया तो लोगों ने बहुत बुराई करी, विवाद था यहाँ पर simon commission को चलते। अब क्या विवाद था देखते हैं। ब्रिटिश सरकार ने sir john simon के नेतृत्व में 7 सदस्यों वाले आयोग की स्थापना की। चलो भारतीयों के लिए काम करना है तो एक आयोग बनाया। अब उसमें कितने सदस्य हैं? 7, जिसमें सभी सदस्य ब्रिटेन के थे। कांग्रेस ने इसी वजह से इसे श्वेत कमीशन का। अब भारतीयों के लिए काम करोगे तो भारतीयों को तो रखना पड़ेगा ना। अब भारतीय इसमें कोई है नहीं, सारे के सारे कौन है? ब्रिटेन के हैं, ब्रिटेन के हैं यानी अंग्रेज हैं। तो इसीलिए कांग्रेस ने इन्हें क्या बोला? श्वेत कमीशन बोला। इस आयोग की नियुक्ति 10 वर्ष में की जानी थी, परंतु 2 वर्ष पूर्व ही 8 नवंबर 1927 को नियुक्त कर दिया गया। मतलब जो 1919 Bharat Shasan Adhiniyam आया था तो उसके बाद में 1929 में कमेटी बनती, लेकिन अब 10 साल के गैप से पहले ही इन्होंने 2 साल पहले ही 27 में क्या कर दिया, इस कमीशन की नियुक्ति कर दी। तो ये भी एक विवाद का कारण था। इस समय जो भारत सचिव थे वो लॉर्ड वर्कनहेड थे। ये भारत सचिव जो कहाँ बैठते हैं? इंग्लैंड में। तथा वायसराय लॉर्ड इरविन थे। तो लॉर्ड इरविन जो थे वो वायसराय थे। इस आयोग में किसी भी भारतीय का शामिल ना होना इसके विरोध का प्रमुख कारण था। मतलब भारतीयों के लिए काम हो रहा है, तुमने 7 सदस्य शामिल कर लिए, लेकिन काम किसके लिए कर रहे हो? भारतीयों के लिए, और भारतीयों को ही शामिल नहीं करा। तो इसी वजह से ये विरोध का सबसे प्रमुख कारण था। नेक्स्ट पे इसी में देखने को मिलता है कि दिसंबर 1927 में मद्रास में एक अधिवेशन हुआ कांग्रेस का, जिसकी अध्यक्षता किसने की? M A Ansari. तो दिसंबर 1927 को मद्रास में एम ए अंसारी की अध्यक्षता में हुए कांग्रेस अधिवेशन में simon commission के पूर्ण बहिष्कार का निर्णय लिया गया। भाई बहिष्कार क्यों करना है? क्योंकि इसमें कोई भी भारतीय नहीं है, और एक तो टाइम से पहले ही इन्होंने क्या कर दिया, लागू कर दिया। तो ये विवाद का कारण था, तो इसका क्या करना था? बहिष्कार।
अब तीन फरवरी को, तीन फरवरी 1928 को जब कमीशन मुंबई पहुंचा तो यहाँ पर सभी ने इन्हें क्या दिखाए, काले झंडे। जैसे आजकल भी अगर दिखाए देखा जाए तो जो काले झंडे, काली पट्टियां वगैरह दिखाई जाती हैं तो आज भी ट्रेंडिंग में रहता है। तो उस समय काले झंडे दिखाए और साइमन वापस जाओ के नारे लगाए कि भाई साइमन अब तुम इंडिया में नहीं रहोगे, तुम यहाँ से वापस जाओ, तुम्हारी कोई दाल नहीं गलने वाली। तो इसीलिए यहाँ साइमन वापस जाओ के नारे लगाए। पूरे भारत में इसका विरोध हुआ, लेकिन किसने नहीं करा? मोहम्मद शफी। मोहम्मद शफी कौन सी पार्टी के थे? मुस्लिम लीग के, जस्टिस पार्टी, सिख संघ। तो इन्होंने अगर बात आती है तो इन लोगों ने simon commission का विरोध नहीं किया, बल्कि अगर बात करी जाए पूरे भारत में विरोध चला है, लेकिन इन लोगों ने विरोध नहीं किया। अट्ठाईस उनतीस के दौरान simon commission दो बार भारत आया, तो दो बार भारत आया। और यहाँ पर यह भी याद रखना है कि ये मुंबई कब पहुंचा था, तो मुंबई पहुंचा था ये तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को। और अट्ठाईस उनतीस यानी कि इन इस टाइम पर ये दो बार भारत आया और इसने अपनी रिपोर्ट कब दी? उन्नीस सौ तीस में, जिस पर लंदन में गोलमेज सम्मेलन में विचार होना था। तो गोलमेज सम्मेलन में विचार होता, मतलब इससे अपनी रिपोर्ट लगानी थी, और रिपोर्ट लगानी थी तो वहां पर उस पर विचार विमर्श होता और उसी के आधार पर जो भी भारत के लिए नियम कानून होते तो उसी के आधार पर वो निर्णय लिए जाते कि भारत में कौन-कौन से नियम कानून होने चाहिए। तो इसी बात पर उसने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ तीस के लिए तो छोड़ दी। अब यही जो simon commission है, ये अभी हमने देखा था जो एच एस आर ए की घटना थी कि पहला जो टास्क था उनका, तो यही था कि simon commission के विरोध के कारण लाहौर में लाठीचार्ज। अब लाहौर में लाठीचार्ज किसने करवाया? जो Sanders था, लाहौर का पुलिस अधीक्षक था, सहायक पुलिस अधीक्षक, उसने लाठीचार्ज करवाया था। तो इस दौरान तीस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को लाला लाजपत राय घायल हो गए। अब लाला लाजपत राय के सिर में चोट लग गई। अब सिर में चोट लग गई तो लाठीचार्ज हुआ तो सिर पे चोट लग गई, तो चोट लगने के कारण उनके सिर में चोट लगी तो उससे अब वो घायल हो गए। अब जब घायल हो गए तो सत्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को उनकी क्या हो गई? मृत्यु। तो यहाँ पर फिर सत्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को उनकी मृत्यु हो गई और उसी बात का जो बदला लिया वो किसने लिया? एच एस आर ए ने लिया। और एच एस आर ए में bhagat singh, chandrashekhar आजाद, तो ये क्या थे? शामिल थे। तो इनका पहला जो टास्क था कि sanders ki hatya करना और lala lajpat rai ki mrityu का बदला लेना। तो इसी वजह से यहाँ पर simon commission के विरोध में इनकी जान गई थी। और इसी दौरान जो बात चल रही थी आंदोलन के इसी दौरान जो लाला लाजपत राय थे उन्हें कौन सी उपाधि दी गई? पंजाब केसरी की उपाधि। तो लाल बाल पाल हमने तीन देखे थे कि ये सबसे ज्यादा उग्रवादी नेता में लाल, लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय कब मर गए? तीस अक्टूबर उन्नीस सौ वो सत्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को। यहाँ तो चोट लगी इनके, और मृत्यु कब हुई? सत्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को। तो लाला लाजपत राय यहाँ पे। फिर दूसरे हमारे थे कौन से? तिलक।
बाल गंगाधर तिलक, जिनको बाल भी कहा जाता था, लाल बाल और पाल। तो यहाँ पर जो बाल गंगाधर तिलक थे ये छः साल के लिए जेल भी रहे थे। और कौन सी जेल रहे थे? मांडले। और अगर बात आती है मांडले जेल में कौन सी पुस्तक लिखी थी? गीता रहस्य। और अगर बात आती है कौन से महोत्सव शुरू करवाए थे? शिवाजी महोत्सव। और अगर बात आती है गणपति महोत्सव। तो लाल और बाल की अगर देखा जाए, इनकी तिलक की जो मृत्यु हुई थी असहयोग आंदोलन के पहले ही चरण में हो गई थी। भाई एक अगस्त को आंदोलन शुरू हुआ था और स्टार्टिंग फेज में ही क्या हो गई थी, तिलक की मृत्यु हो गई थी। तो इन दोनों की मृत्यु अगर देखा जाए तो इन्हीं आंदोलन के दौरान देखने को मिली, और जो कि मतलब बहुत ही मुख्य हमारे नेता थे उग्रवादी। तो इसी वजह से अब यहाँ पर लाला लाजपत राय को जो उपाधि मिली थी तो वो simon commission के विरोध में मिली थी पंजाब केसरी की। पंजाब के तो थे ही है, तो इन्हें पंजाब निकाला की सजा भी मिली थी। लाहौर, फिर ये जम, जम्मू चले गए थे, कश्मीर, और यहाँ से फिर वापस जब लाहौर पहुंचे थे तो यहाँ विरोध के दौरान इनकी क्या हो गई, मृत्यु। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you guys.